ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। जैसा कि आप सबको विदित है कि कुछ ही दिनों में होली आने वाली है और ये ऐसा पावन पर्व होता है जिसमें कि कोई भी सिद्धि प्राप्त की जा सकती है, किसी भी यंत्र को सिद्ध किया जा सकता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा सटीक मोहिनी मंत्र जो कि कभी खाली नहीं जाता। प्रेमी की नींद उड़ाने के लिए इस मंत्र का प्रयोग अवश्य करें। ये इतना कारगर है कि पहले ही दिन से असर दिखाने शुरू कर देता है। मुझे याद है स्कूल टाइम में ये मैंने यूज़ किया था और लगभग एक महीने के भीतर भीतर इसका असर मुझे दिख गया था। एक महीने के भीतर भीतर कुछ ऐसा हो गया था जो कि मेरी आंखें, मेरा दिमाग जो है सोच भी नहीं पा रहा था, इसको ग्रास्प नहीं कर पा रहा था कि ये हो कैसे गया। ये तो मतलब अलौकिक था। जो भी कुछ हुआ वो ईश्वरीय शक्ति द्वारा हुआ और इतना सटीक जो कि मेरे भीतर की इच्छाएं थी वो सारी जो है फलित हो गई। तो इतना पावरफुल और इतना सटीक लगने वाला ये मोहिनी मंत्र है जो कि लाखों रुपए खर्च करने के बाद भी कोई आपको ना दे। तो चलिए इसकी विधि के बारे में जान लेते हैं। तो जो कोई भी साधक इसको साधना चाहे उसको सर्वप्रथम एक ऐसा हवादार कमरा, कोई जंगल, कोई पहाड़, कोई ऐसा स्थान ढूंढना है जहाँ पर कि एक दो घंटे के लिए उसको कोई डिस्टर्ब ना करे। <clears throat> पहले क्या होता था कि लोग एकांतवासी हो जाया करते थे जब भी कोई साधना करते थे, कोई वन में निकल जाते थे, कोई गुफाओं में रहने लग जाते थे और इस तरह से जो है शक्तियाँ जो है अपना काम करती थी। लेकिन आजकल क्या है कि लोग काम पर जाते हैं, नौकरियां करते हैं, तो इसमें यह संभव नहीं होता कि वो एकांतगामी हो जाएं और एकांत में रहना शुरू कर दें। तो आपके हिसाब से मैं आपको बताऊं तो आप अपने ही घर में कोई ऐसा कमरा, कोई स्थान ढूंढें जहां पर कि आपको एक घंटे के लिए कोई भी डिस्टर्ब ना करे। एक ऐसा हवादार कमरा जिसमें कि खूब रोशनी आती हो और हवादार हो। वहाँ पर आप एक लाल रंग का आसन बिछाएं और पूर्व की तरफ मुख कर लें और आसन बिछाने के बाद एक दिया जलाएं, दिए पर अपना हाथ रखें और अग्नि को साक्षी मानकर इस मंत्र का गुम्फन शुरू करें। और इसकी जो तिथि है वो रहेगी होली के सुबह से लेकर आप रात के बारह बजे तक इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। बहुत ही प्रभावी, बहुत ही सटीक लगने वाला मंत्र है जो कि होली की रात्रि में ही सिद्ध हो जाएगा। आपको क्या करना है कि जहाँ पर होलिका बनती है वहाँ पर आपको इस मंत्र का एक सौ आठ की संख्या में जाप करके आ जाना है होली के जलने से पहले। और जब होलिका जल जाए उसके बाद उसकी राख को लाकर इस मंत्र को एक सौ आठ की संख्या में प्रतिदिन इकतालीस दिनों तक जाप करना है। जब जाप संपन्न हो जाए उसके बाद आपको उसमें से जो आपकी राख बचेगी उससे आपको नहाना है और थोड़ा-थोड़ा करके जो है, जैसे एक चुटकी आप डालकर नहाइए और एक चुटकी आपको अपने जो भी साध्य है उसके सिर पर डाल देनी है। और इसके बाद जो कमाल होगा वो इतना बेहतरीन होगा कि आप सोच भी नहीं सकते। देखते ही देखते सामने वाला जो है वो आपसे वशीभूत हो जाएगा। ये आजमाया हुआ तंत्र है जो कि कभी खाली नहीं जाता और अब तक मैंने जितने भी अपने साधकों को दिया है इसने अपना काम बखूबी किया है। चाहे कितना ही पत्थर दिल क्यों ना हो, सामने वाला चाहे लाख बुरा हो, चाहे आपकी तरफ फूटी आंख भी ना देखता हो, तो भी ये मंत्र अपना काम करेगा। आपको बस इस मंत्र का सही से प्रयोग कर लेना है। बहुत सी त्रुटियां हो सकती हैं क्योंकि मंत्र बहुत बड़ा है, तो आप ऐसा कीजिएगा कि एक बार मुझे व्हाट्सएप कीजिएगा अपनी प्रोनाउंसिएशन, तो फिर मैं देख के बताऊंगा कि आपने सही से जपा है या नहीं। उसके बाद ही इसको प्रारंभ कीजिएगा। तो मंत्र है, ये मंत्र थोड़ा बड़ा है तो इसको ज़रा गौर से सुनिएगा और पहले लिखकर इसको कंठस्थ कीजिएगा, उसके बाद जो है इसका प्रयोग कीजिएगा। ओम नमो आदेश कामाख्या देवी को, जल मोहूं थल मोहूं, जंगल की हिरनी मोहूं, बाट चलत बटोही मोहूं, दरबार बैठा राजा मोहूं, पलंग बैठी रानी मोहूं, मोहिनी मेरा नाम, मोहू जगत संसार, तारा तरीला तोतला, तीनों बसे कपाल, सिर चढ़े माता के दुश्मन करू पमाल, मात मोहिनी देवी की दुहाई, पूरे मंत्र खुदाई। तो ये मोहिनी मंत्र है बहुत ही चमत्कारी और शीघ्र अतिशीघ्र काम करने वाला। यूँ तो मैंने आपको लाखों मंत्र दिए हैं, लेकिन जो मंत्र सटीक काम करते हैं, जो मंत्र वास्तव में आज भी जीवित हैं, उनमें से ये कुछ मंत्र हैं जो कि कीलित नहीं हैं। अक्सर क्या होता है कि मंत्र तो मिल जाते हैं लेकिन वो कीलित होते हैं, जो कि चलते नहीं हैं। लेकिन जो भी मंत्र मैं आपको देता हूँ वो मोहिनी मंत्र होते हैं, शाबर मंत्र होते हैं, जो कि किसी नए आदमी से भी सिद्ध हो जाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि जो साधक होता है वो बस अभी उसने उसका पहला ही चरण होता है और वो मोहिनी मंत्र चलाना शुरू कर देते हैं। तो मोहिनी मंत्र जो है इसके लिए आपको काफ़ी साधनाएं, काफ़ी सिद्धियां लगेंगी, तब जाके आप मोहिनी मंत्र चला सकते हैं। लेकिन कुछ मंत्र ऐसे होते हैं जिनको शाबर मंत्र कहा जाता है। ये काफ़ी कबीलों से, काफ़ी ऐसे बीहड़ स्थानों से आते हैं जहाँ पर कि जो उनकी लोकल लैंग्वेज होती है उसमें से आए होते हैं। कुछ संस्कृत होता है, कुछ टूटी फूटी लैंग्वेज होती है और उसमें से ये मंत्र बने होते हैं। तो आप देखेंगे कि कुछ शब्द होंगे वो संस्कृत के होंगे, कुछ बीच में से उठा लिए गए होंगे, कुछ ऐसे शब्द होंगे जो कि समझ में ही नहीं आएंगे। तो ये ऐसे मंत्रों को शाबर मंत्र कहते हैं और ये स्वयं सिद्ध होते हैं। ये पहले ही दिन से असर दिखाना शुरू कर देते हैं, इनको सिद्धि की आवश्यकता नहीं होती। तो जो आज का मंत्र है ये शाबर मोहिनी मंत्र है, जो कि अपना काम सटीक करता है। यदि सामने वाला जो है वो आपसे दूर जा रहा हो, डाइवोर्स की बात चल रही हो या फिर कुछ भी ऐसा मनमुटाव चल रहा हो, तो इसका प्रयोग किया जा सकता है। इसको हमेशा सात्विक कार्यों में लगाइएगा, किसी का अनिष्ट करने के लिए ये शक्तियाँ नहीं बनी हैं। तो एक बार जो है जब भी आप इसका गुम्फन प्रारंभ करें तो एक बार जो है इसकी विधि के बारे में अवश्य व्हाट्सएप से पूछ लीजिएगा। मेरा नंबर है triple nine two eight four सोलह पच्चीस। धन्यवाद।